आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स इस समय मौझूद है हमारे साथ NCPK ठानी जीना मानुर्टी अध्यक्ष अजेच बाटा सेख सहाब आई उनसे हम जानते हैं कि उन्होंने लगातार कई बार फेस्बुक लाइब करके जो मुम्रा की इमें मुली की कबरस्तान के जमीर है व जा रहा है वहां की मिट्टे में मिल रहा है उन्हीं से हम जानते हैं कि आखिर कितनी सच्चाई है इसके बारे हुए तो इसके बारे में इंसिपी के ही जो नगर सेवक है वो लोग कह रहे हैं कि यहाँ जो पानी है वो साफ हा रहा है कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं यह खाड़ी का पानी है लेकिन सच्छा ही क्या है मेरी नगर से बाई बेनों ने जाकर वहाँ पर जो statement दिया उससे मुझे कोई एतराज नहीं है सबकी अपनी अपनी सोच होती है उन लोगों ने वो पानी आने का जरीया देखा नहीं होगा शायद शाम का वक्त तो चुका था मगरीब की अजान हो रही थी जब वो लोग वहाँ खड़े थे तो मुझे ऐसा पूरा यकीन है कि उन लोगों ने वो जो हालात मैंने दिखाये थे वीडियो में उस पर ध्यान नहीं देते हैं ऐसा statement दिया पानी नाले का ही था और वह इसलिए था कि जो में नाला है पूरा मतलब जहां हम बैठे इस वाट से लिके जो नाला जा रहा है तक्रीबन 8 वार्डो का पानी जो उस नाले से होके जाता है उसको जो है वो रोड जो बन रहा है में वेली का वो कॉंट्रेक्टर ने जो है वहां से कलवड बनाने के लिए उसी नाले का ब्रिज बनाने के लिए पाइलिंग का काम कर रहा था तो उसने ये सोचा कि मैं बन कर द तो वह नाला अपनी जगे रूप नहीं सका और जमीन से होते हो पानी जो बिलकुल उससे 30-40 फुट पर जो है कबरस्तान की जमीन है उसकी बांडरी वाल एक तरफ से खुली वी थी वहां से पानी रिषने लगा मैं इत्ते फाक से वहां से गुजर रहा था मैंने पानी देखा हम वहां पर लोगों से इंक्वारी किया तो उन्होंने भी यह बता है रोज मोटर लगाते हैं हम शाम तक के फिर सुबह आते तो पानी जम जाता है अगर यह कोई मतलब नेच्रल वाटर होता तो इतना पानी और इतने कम लेवल पर जमता नहीं और प्लस खाड़ी इतनी हम तक के रिसके आना इंपॉसीबल है वह सब होने के बाद में जो है जब आपने फेस्बुक लाइफ करके पूरे सहर को इसके बारे में सच्चाई दिखाई उसके बाद जिस तरह से फिर और नगर सेवोक के तरफ से फेस्बुक लाइफ किया गया उसी आप से आपका घहरा रात को दस बजे उसी दिन रात को दस बजे फिर लाइफ जाकर लोगों को ये बताने की कोशिश की मेरे नगर से वक भाई बेनों को समझाने की कोशिश की कि जो मैं बोल रहा था वही सही था क्योंकि मैं सबूत के साथ बोल रहा था और मैंने फिर उनको ये बोला भी था कि अगर मैं गलत साभीत होता हूं तो मैं उनसे नहीं पुरी अवाम से माफी माँआ हूं न क्योंकि वो मुद्दा लेकिन ऐसा कुछ मामला दूसरे दिन सामनी ने Bjorknade मैंने जाकर दूसरे दिन भी एक लाइब वीडियो लगाए है चलाया उसमें दिखा है कि वो नाला खोल देने के बाद में, दूसरे दिन आ गॉन्ट्रेक्टर ने नाला खोल दिया, पानी सीधा जाने लगा, तो उस खड़े में पानी का लेवल कम हो गया, तो इससे यह साबित हो गया कि मेरी बात सही थी, ठीक है उसमें खाड़ी का पानी आता हो गया तो मेरी बात सभीटी और मेरा जो नीकाल क्ट करिंद कर नहीं को फेख रहा तो या भी बहूत अच्छा हो आज भी में लाइव जाके यह कबरस्तान की जमीन और आज जो आपने Facebook लाइब किया था वीडियो वहां पर देखा गया है कि साफ तर पर वहां से नाली से गंदी मिटी निकाली जा रही है और वह कबरस्तान की जमीन तो कहीं न कहीं वह गंदी मिटी उस मिटी में मिल रही है तो किस हिसाब से वहां फिर फिर जो है मैयत दफन क की जाएगी हाँ तो ने आप मेरी बात नहीं समझें में वहीं समझा रहा था कि वो लोगों ने कबूल कर लिया कि वो मठी गंदी हो गई है इसलिए वो मठी निकलने का काम अभी चल रहा है और मैं मेरे जेरे नजर ही जो है वो काम कर रहा हूं मैं रोज जाओंगा वहां पर जाके वहां पर राउंड मारूंगा देखूंगा कितनी मठी निकल रही है कितनी नहीं निकल रही है लेकिन जिस जजबे के साथ में वो कॉंट्रेक्टर काम कर रहा है जो कबरस्तान का कॉंट्रेक्टर है रोड वाला नहीं कबरस्तान का कॉंट्रेक्टर है वो जिस जजब सबसे बड़ी बात है कि कमिशनर साब ने वहाँ पर जोर देकर अपना रोल अदा किया उन्होंने सकती बरती अपने अधिकारियों को भेजा दिन रातों आप काम चल रहा है साथ में हमारे आमदार आवार साब ने इसकी फिकर की तो जब आपने दो तीन मर्त बात की सुपर जटाया अभी खाली boundary wall और उसको उस जमीन को बाटने का काम बचा है और मटी जो उपर की जो मटी वो लाने का काम बचा है ऐसे हालात में वो जो एक contractor की मामूली से लापरवाई के विए से थोड़ा सा मामला खराब हो गया उन्होंने अपनी फिकर जता ही और मेर को बोला कि आप एकद कब्रस्तान बन जाता है तो जो और वहां पर है वह नाला वहीं पर रहेगा अगर वह पर फिर पानी बाहर राएगा तो इसी के लिए मैं थोड़ा आपको बताना चाहरा है जो आप लोगों ने वीडियो में दिक्खा के कि जिस कोने में कब्रस्तान की दीवार को लगकर 40 exact दूर पर नाला है तो वो जो 40 फूट का बीच में गया पे न वो एक नया रोड बन रहा है हमारे टीमसी का प्लांड रोड है डीपी रोड है जो पीछे आमीना बात को टच करेगा तो जब वो रोड का काम चालू होगा तो नाला भी बनेगा अभी नाला जो एक कच्चा है उस सबसे पहले कबरस्तान दी जाएगी उसके बाद रोड का काम चालू होगा जिसको खोटके बनाया जाएगा उसके बाद में फिर नालेक का जो है ना लाइन होगी सबसे पहले कबरस्तान दी जाएगी उसके बाद रोड का काम चालू होगा फिर कहीं जाकर नाला बनेगा इसा नहीं है अब कबरस्तान का काम चालू होगा यह बस दिवाली के बाद से लेकिन कबरस्तान तो पूरा होने वाला है ना कबरस्तान को बहुत काम बाकी है को चार इस्से में बाटना है या किक्रिस्चन बाटना गई है जितना आपने जमीन में मटी यह और भर्नी बाकी है जूक्य बारिश अभी गई है तो इसी मुरूम मत्टी जो अवेलेबल नहीं हो रही है हर जेगे से तो इसको मेरे सब से मेरा अंदाज ह जल्द से जल्द मिलेगा और आप कह रहे हैं अभी उसमे बहुत काम बाकि हैं, अभी उसमें बहुत दिन लगेगा, किस हिसाब से कितना देर बाकि उसमें कितना वक्त लगेगा, या इनसे पे के ओलनेता जूट बोल रहें कि कबरस्तान मुमरा वालों को जल्द दिया जाएगा, और आप कहे रहे हैं अभी उसको चार भागों में कुछ आना चेंण लेकिन इससे ज्यादा ताइम नहीं लगेगा और नकिम्हस? और जो सुनी का प्रस्तान है, जो मतलब वक्त की जरूरत है, उसके उपर पहले ध्यान दिया जा रहा है, उसी पट्टे को जो पहले काम किया जा रहा है, तो ऐसा उम्मीद है कि वो तो पहले त्यार हो जाएगा इंशाल्ला, और जो लोग बोल रहे कि अब जल्दी मिल नहीं है, तो आपना जा जाएगा जोग दिस गीजा, जो वहा गंदा पानी बह रहाए था, उसके बारे मैं जो मुमरा वासियों को दिखाया है था, वो सारी चीजे जो है सच साबीत हुई है कैमरा मैन समीर के साथ इसलामोद्दिन खान प्राहर टाइम्स मुम्रा